स्वागत है Hindi prabhat के यूट्यूब चैनल में। आइए आज हम आप लोगों को दूसरा पेपर प्रस्तुत करते हैं। ध्यान से देखेंगे, समझेंगे। और देखिए थोड़ा सा दिक्कत है, आप लोग हमारे एक किसी बहुत खास जिनका नाम योगेंद्र सिंह है, उन्होंने कमेंट किया है। मैं उनकी बातों को समझ सकता हूं, लेकिन मैं उनसे आग्रह करता हूं कि अगर मेरे वीडियो को देखते हैं तो हमने उन सारे व्याख्या को बताया है और कम समय में हम चाहते हैं कि आपको पेपर दिखाई दे और पेपर में जो प्रश्न न समझ में आए उससे संबंधित अगर हमें आप टिप्पणी करेंगे तो हम ज़्यादा अच्छा बता सकते हैं। और अगर आप व्याख्या की बात करेंगे तो व्याख्या में बहुत समय लग जाएगा। और हमने वीडियो डाला हुआ है तो उसको एक बार पढ़ लीजिए, नहीं समझ में आएगा तो फिर बात करिएगा, हम दूसरी वीडियो आपको डालेंगे। आइए हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न क, राष्ट्र का स्वरूप निबंध संकलित है, ध्यान रखेंगे ये चौथा प्रश्न इसमें सही है मातृभूमि में। और ख है रॉबर्ट नर्सिंग होम में रचना विधा की दृष्टि से रिपोर्ताज है, ध्यान रखेंगे चौथा ऑप्शन सही है। और ग, किस रचना के लेखक को लेखक प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी हैं, तो ध्यान रखेंगे वैचारिकी और वैचारिकी शोध और बोध, यह पहला नंबर सही है, यह प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का है। और मोहन राकेश की रचना नहीं है, तो ध्यान रखेंगे तीसरा ऑप्शन सही है, तट की खोज उनकी रचना नहीं, बाकी सब उनकी रचना है। और अंगा शिकायत मुझे भी है निबंध संग्रह है, तो चौथा ऑप्शन सही है, हरिशंकर परसाई जी का है, ध्यान से समझेंगे। और दूसरा नंबर आ जाता है, दूसरा प्रश्न क, प्री प्रवास काव्य कृति का मुख्य रस है, तो ध्यान रखेंगे यह वियोग श्रृंगार, तीसरा ऑप्शन सही है। और ख देखेंगे तो धर्म के प्रति अनास्था तथा शोषक वर्ग के प्रति घृणा प्रमुख विशेषता है, तो यह प्रगतिवाद की है, दूसरा ऑप्शन इसमें सही है। ग देखते हैं मैथिली शरण गुप्त की काव्य कृति है, तो ये प्रदक्षिणा, चौथा ऑप्शन सही है। और सुमित्रानंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, चिदम्बरा पर मिला था, जो उन्नीस सौ अड़सठ में मिला था, ध्यान रखेंगे इसको, हमने सन, सन सहित आपको बताया है, ध्यान से उसको सोचेंगे। और अंगा है महाभारत के शांति पर्व के कथानक पर आधारित दिनकर की काव्यकृति है, तो कुरुक्षेत्र, दूसरा ऑप्शन इसमें सही है। यह तो हुआ आपका हिंदी साहित्य का इतिहास। और तीसरा प्रश्न आ जाता है जो गद्य से है, तो गद्य के प्रश्न बहुत ही आसान होते हैं और इसी में पूरे प्रश्न के उत्तर हैं। हम आपको जो ध्यान देने की चीज़ें जो याद नहीं होता है मैं उसको बताने का प्रयास करूंगा, बाकी आपको खोजने में दिक्कत नहीं होगा, ये हम बता रहे हैं, बाकी उत्तर इसका आपको मिल जाएगा इसी में। तो देखिएगा यह पाठ राष्ट्र का स्वरूप है, जो पांचवा ऑप्शन है, लिखा पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम बताइए। तो मैं यह आपको आसान कर दे रहा हूँ, बाकी इसमें उत्तर इसी रेखांकित माने सारे पद से ही मिल जाएंगे, सारे माने अनुच्छेद से। तो यह राष्ट्र का स्वरूप वासुदेव वासुदेव शरण अग्रवाल द्वारा लिखा गया राष्ट्र का स्वरूप है। और दूसरा इसमें है अथवा, तो यह भाषा और आधुनिकता प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी द्वारा लिखा गया है। ध्यान से किताब में देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो यह आपका गद्य से है और गद्य में बहुत ज़्यादा समस्या नहीं होती है, गद्य बहुत आसान है जिसमें पांचों प्रश्न आप आसानी से लिख सकते हैं। और चौथा ऑप्शन आ जाता है, तो यह दिए गए पद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो ध्यान रखेंगे, यह पाठ का नाम बता दे रहे हैं, भरत माने भरत कैकेयी का अनुताप, जिसमें भरत के विषय में कैकेयी वर्णन कर रही हैं। तो इसे ध्यान से फिर से कैकेयी का अनुताप पढ़िएगा और आपको समझ में आ जाएगा, बहुत आसान है, मैंने पूरा व्याख्या बताया है। और जिसके लेखक सुमित्रानंदन पंत जी हैं। तो ये दो काम आपको करना है, जिसमें कि कविता का शीर्षक और पांचवा में लिखा कविता का शीर्षक और कवि का नाम, तो सुमित्रानंदन पंत जी इसके लेखक और कैकेयी का अनुताप पाठ का नाम है। बाकी व्याख्या आप समझ सकते हैं, बहुत आसान है। और हमने कहा तीन पाठ तक आप तैयार रखिएगा, तीन पाठ में से कोई एक प्रश्न जरूर रहेगा और अथवा वाला छोड़ देना, यानी दो प्रश्न होते हैं जिसमें एक छोड़ देना होता है। तो हम इसलिए जितना भी मैं पढ़ाया हूँ उसी पर चर्चा कर रहे हैं, जो छोड़ देने वाला उस पर बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना, ना प्रयास करना है। और आगे आ जाते हैं पांचवा प्रश्न। तो पांचवा प्रश्न में हमने कहा है कि तीन पाठ तक आप बढ़िया से तैयार करिएगा। तो वासुदेव शरण अग्रवाल पहला पाठ है, और हर आपको जितने भी अंश पेपर, अनसॉल्व पेपर आज तक परीक्षा होते रहे हैं, यह जरूर तीन पाठ से अंदर से एक जरूर लेखक और कवि पूछे जाते हैं, तो ध्यान से देखेंगे। और फिर पांचवा का ख देखेंगे तो मैथिली शरणगुप्त, महादेवी वर्मा और सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। तो आपको मैथिली शरणगुप्त आप दूसरा पाठ कैकेयी का अनुताप से है तो ये भी आपको आसान है। तो मैथिली शरणगुप्त बहुत इंपॉर्टेंट है और वासुदेव शरण अग्रवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा दो दो, दो और ले, लेखक और रचनाकारों का माने कवियों का परिचय याद कर लेंगे ध्यान से। और आ जाते हैं छठवां नंबर पर। तो चार कहानियां हैं, चारों कहानी में से किसी एक कहानी को मैंने पिछली बार भी बताया था, अभी बता रहे हैं। हर बार हम यही चर्चा करेंगे कि कोई एक कहानी को बढ़िया से याद करिए, चाहे जो भी, चाहे सारांश आए चाहे उद्देश्य आए, आप उसको बढ़िया सुंदर से लिख लिख दीजिए, तैयार हो जाएगा। याद करेंगे एक बार दो बार में याद हो जाएगा। आगे फिर स्वपठित खंड, सातवां प्रश्न है, स्वपठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक खंड के एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। यानी दो प्रश्न होते हैं सभी खंड काव्यों में, लेकिन आप वाराणसी से जो रश्मि रथी है उसको ध्यान में रखेंगे और आप उस पर तैयार करेंगे। तो रश्मि रथी से कौन सा प्रश्न पूछा गया था ध्यान रखेंगे। खंड काव्य के आधार पर कुंती का चरित्रांकन कीजिए। और एक है खंड काव्य के आधार पर सप्तम स्वर का कथा वस्तु पर प्रकाश डालिए, मैंने बताया था पहला, तीसरा, पांचवा, सातवां, इसको एकदम बढ़िया से ध्यान रखिएगा। देखिए उसमें पहला पूछा था, इसमें सातवां पूछा है, तो ध्यान से तैयार रखिए। और कुंती का और कर्ण का चित्रण जरूर याद करें। अपने जिले से संबंधित ये सभी हैं, तो हर व्यक्ति के जिले में अलग-अलग खंड काव्य और अलग-अलग नाटक माने नाटक है। आन का मान जैसे वाराणसी में है, सुनने में आ रहा है कि इस बार फिर शुरू हो रहा है आन का मान नाटक रहेगा, तो उसको अगर ऐसा है तो एक बार देखे रहिए, समझते रहिए, वैसे पिछली बार नहीं था। आ जाते हैं आठवें प्रश्न पर, तो यह पहला आप ध्यान रखेंगे, हमने आपको बताया है पंचशील सिद्धांत, ये पहला है। और जो हमारे वीडियो में पंचशील सिद्धांत आप देख सकते हैं, आई बटन दबा करके उसको देख लीजिएगा, मालूम हो जाएगा आपको। और दूसरा जातक कथा से है, और दोनों हमने बताया है, और इसको ज़्यादा व्याख्या करने में बहुत ज़्यादा खिंच जाएगा, तो इसलिए मैं नहीं चाहता। और अगर आठवां का खा देखेंगे तो यह सुभाषित रत्नानी पाठ से लिया गया है, और अथवा देखेंगे तो इसका मैंने अर्थ बताया हुआ है, जो भोजस्य औदार्यम, जिसमें भोज ने कालिदास को prabhat का वर्णन करने के लिए कहते हैं, तो ध्यान रखेंगे यह उनसे संबंधित है। तो दोनों को एक बार और से हम जितना बताते जा रहे हैं आप उसी हिसाब से खाली तैयारी करते जाइए, आपको पंद्रह मिनट की वीडियो देखते जाइए, आराम से बढ़िया से हो जाएगा। आगे आ जाइए नौवां प्रश्न में देखते हैं तो लिखा है धोबी का कुत्ता घर का न घाट का, यानी कोई व्यक्ति कहीं का ना हो तो उसे ऐसा कहते हैं जो किसी किसी तरफ का ना हो पाए, उसके लिए ऐसा कहते हैं। यह लोकोक्ति है जिसका अर्थ कोई माने किसी तरफ का न होना, पहला है। दूसरा देखते हैं अंगार, अंगार सिर पर रखना, यानी कष्ट को सहना, यह इसका अर्थ होगा। फिर आंखों पर चर्बी छाना, अहंकार कर, अहंकारी होना, और उतार चढ़ाव देखना, यानी सभी सुख दुख का सुख दुख को एक समान माने दोनों स्थितियों को समझना, यानी सुख और दुख को एक माने दोनों परिस्थिति को जानना समझना। और करें उड़, उड़ती चिड़िया का को पहचानना, दूर से ही किसी को समझ जाना, यानी ध्यान रखेंगे दूर से किसी व्यक्ति को पहचान लेना। और करें एड़ी चोटी का पसीना एक करना, यानी पूरा जोर लगा देना। यह आपके मुहावरे और लोकोक्तियाँ हैं। आगे आ जाते हैं दसवें प्रश्न में, तो दसवां प्रश्न का देखेंगे तो लिखा है संधि विच्छेद करना है, तो उत्तीर्यापि, तो उत्तीर्य धन अपि दीर्घ संधि है, अ अ मिल करके आ होता है, दीर्घ संधि का नियम है। फिर गायक का संधि विच्छेद है, चार ऑप्शन दिया है, तो गय धन अ स, यानी ध्यान रखेंगे पहला वाले में उत्तीर्य धन अपि स सही है, पहला वाले में, ये दीर्घ संधि का नियम है। और दूसरा वाला देखेंगे गायक का संधि विच्छेद, तो इसमें तीसरा सही है, गय धन अक अयादि संधि है, आय आता है इसमें गाय, गाय गाय में ध्यान रखेंगे गायक में गाय है तो आय है, और आय आय धन अ से मिलकर बना है, जिसको अयादि संधि कहते हैं। और यद्यपि, यद्यपि का संधि विच्छेद करेंगे तो इसमें यदि धन अप यह यण संधि है, जो स नंबर सही है। इस प्रकार यह संधि हो गया। आगे आ जाते हैं तो दसवां का ख देखते हैं तो रूप है, इसमें हमने कल सिस्टम बताया, नियम बताया, नियम को ध्यान रखेंगे। हमने कहा आ ए अह अह ई, तो आ आता तो तृतीया, ए आता तो चतुर्थी, और डबल दो में विसर्ग होता है, तो जैसे आत्मना आत्मना रहता तो पंचमी षष्ठी, तो यहाँ आत्मने दिया आत्मने चतुर्थी, आत्मना रहता तो तृतीया, आत्मने है तो चतुर्थी, और आत्मना आत्मना पंचमी षष्ठी, और आत्मनि सप्तमी, यह इसका सिस्टम है। तो देखिए दूसरे, दूसरा भी इसमें आत्मना दिया है, तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा। तो पहले का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, चतुर्थी भक्ति एक वचन। देखिए इसमें चतुर्थी भक्ति एक वचन कहाँ है, तो पहला ही सही है, चतुर्थी भक्ति एक वचन। और आत्मना दिया तो तृतीया भक्ति एक वचन होगा इसका सिस्टम। देखिए तृतीया भक्ति एक वचन कहाँ दिया है, तो दूसरा ब। इस प्रकार बहुत ट्रिक से एकदम ध्यान देते रहेंगे, बहुत अच्छा समझ में आ जाएगा। अगला ग्यारह नंबर क, तो इसमें दिया है अब्ज और अब्द। तो अब्ज का अर्थ होता है जल से उत्पन्न होने वाला। तो जल से उत्पन्न होने वाला क्या है, तो इसमें देखिए कौन सा ऐसा जो जल से उत्पन्न होता है। फिर कहते हैं अब्द, अब्द का मतलब होता है शताब्दी, सुने होंगे शताब्द, शताब्दी, सतधन अब्दी, तो अब्दी का मतलब होता है वर्ष। तो यहाँ जल से उत्पन्न होने वाला और वर्ष, तो कौन सा है, तो ध्यान रखेंगे द ऑप्शन सही है, कमल और वर्ष।
फिर दूसरा ऑप्शन देखते हैं तो लिखा है कंकाल और कंगाल। यह शब्द युग्म, इसको शब्द युग्म कहते हैं और शब्द युग्म का माने थोड़े से सुनने में एक जैसा लगता है लेकिन हल्का सा अक्षर में परिवर्तन हो जाता है। तो ध्यान रखेंगे तो ऐसा पता चल रहा है कंगाल कं, कंकाल कंगाल। तो कंकाल का मतलब होता है अस्थि पंजर और कंगाल का मतलब होता है निर्धन। इसमें ब ऑप्शन सही है। फिर आगे आ जाते हैं ख नंबर में, तो लिखा है कि अनेकार्थी शब्द है ये, यानी किसी एक ही का करना है लेकिन हम आपको तीनों बता रहे हैं। तो कौशिक, कौशिक का मतलब होता है एक तो विश्वामित्र को कहते हैं, दूसरा कौशिक का अर्थ होता है रेशमी वस्त्र, और दूसरा देखते हैं तो कृष्ण, कृष्ण माने भगवान श्री कृष्ण को भी कृष्ण कहते हैं और कृष्ण का अर्थ होता है काला। और गोपाल, भगवान श्री कृष्ण को भी गोपाल कहते हैं और जो भी गो को पालन करने वाला होता है वो सभी गोपाल होते हैं, यानी यादव, यादव भी गोपाल है, यानी जो गा-, गाय को पालन करे वह को, उसको भी गो माने गाय और पाल माने रक्षक, यानी गाय की रक्षा करने वाला, गाय का पालन करने वाला गोपाल, यानी दो अर्थ इस तरह से। तो ग में देखते हैं तो लिखा है कि निम्नलिखित वाक्यांशों में से किन्हीं दो के लिए एक शब्द लिखिए, यानी वाक्यांश का एक शब्द, वाक्यांश लिखा है एक शब्द बताना है। तो समुद्र में लगने वाली आग को कहते हैं दावानल, ध्यान रखेंगे दावानल। और फिर करें खाने की इच्छा, तो ध्यान रखेंगे बुभुक्षा, याद रखेंगे एक शब्द बुभुक्षा। और कम खर्च करने वाला तो उसको कहते हैं मितव्ययी, मितव्ययी, ऐसे ध्यान रखेंगे मितव्ययी। और जिसका हृदय टूट चुका हो तो उसको कहते हैं भग्न हृदय, भग्न हृदय। और दोपहर का समय तो कहते हैं मध्याह्न, मध्याह्न, आधा ह रहता और पूरा न रहता है, मध्याह्न, मध्याह्न कहते हैं, लेकिन आधा होता है, बोलने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, तो कहीं से देख लेंगे तो आपको समय मने उसका अर्थ मालूम हो जाएगा। तो ध्यान रखेंगे मध्याह्न, आधा ह और न पूरा रहता है। और आगे आ जाते हैं घ, इसमें शुद्ध करना है तो शुद्ध में आइए हल्का सा आप लोगों को चर्चा कर देते हैं। तो करें जिसे यद्यपि वह बीमार था परंतु वह स्कूल गया, तो इसको दो बार वह लगाने की ज़रूरत नहीं है। और वह बीमार था परंतु यद्यपि हटा दीजिए, वह बीमार था परंतु स्कूल गया, ये सही हो जाएगा। फिर वह अधिक पढ़ रहा है कि सफल हो जाए, ऐसा कि नहीं लगाना है, वह अ, वह पढ़ रहा है इसलिए कि सफल हो जाए। फिर रेस रमेश पर सौ रुपये जुर्माने हुए, यानी रमेश को हो जाएगा, पर हटा देंगे, रमेश को सौ रुपये जुर्माने हुए। और फिर आपका भौदी, आपका हटा देंगे, भौदी ही खुद अपने आप में आपका सूचना दे यानी अर्थ देने वाला शब्द है। और फिर लिखा है मेरी केवल एकमात्र इच्छा है कि तुम सुखी रहो, यहाँ केवल भी लिखा और मात्र भी लिखा, तो केवल हटा दीजिए, मेरी एकमात्र इच्छा है कि तुम सुखी रहो, यानी इस प्रकार के यह आपका शुद्ध वाक्य हो गया। और बाकी हास्य रस, वीर रस और ये सभी आपको मेरे वीडियो जो रस छंद अलंकार से संबंधित है वह सब आराम से उसको पढ़ सकते हैं, दो दो नंबर के आप, यानी इसमें बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, खाली पढ़ लेना है। वीडियो हमारा देखते रहिए और पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, बस इतना हम कहेंगे। बाकी चौदहवां तेरहवां प्रश्न है जो यह आपको एक मॉडल पेपर, माने हम आपको मॉडल पेपर देते हैं जो सब में काम करेगा। लिखा बढ़ते हुए संक्रामक रोग की रोकथाम के लिए मुख्य चिकित्सा अधिकारी को एक प्रार्थना पत्र लिखिए। तो चाहे वह रोग के लिए हो, चाहे गांव की सफाई के लिए हो, सभी का प्रारूप हम आपको समझा देंगे तो सभी में एक काम करेगा। और अथवा दिया भारतीय कृषकों, कृषकों की समस्याओं का उल्लेख करते हुए राज्य कृषि मंत्री को आवेदन पत्र, आवेदन प्रस्तुत कीजिए। तो ये दोनों लगभग एक ही माने, उम, आकार प्रकार में यानी एक ही फॉर्मेट पर हैं, तो हम आपको देखते हैं तो आप किसी दिन दे देते हैं, आपको वीडियो इस पर अपलोड कर देते हैं। और आगे चौदहवां नंबर है, तो चौदहवां नंबर में दिखाई दे रहा है, इसमें आपको अपने बौद्धिक क्षमता से कम से कम तीन से चार पृष्ठ तक आप निबंध याद करेंगे। बहुत सारी किताबों में निबंध हैं, तो निबंध को थोड़ा सा तैयार करेंगे, क्योंकि निबंध बताने भर का समय नहीं है। बस आज इतना ही, फिर कल मिलते हैं अगले पेपर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।